हेलो एवरीवन, हम लोग kinematics 1D पढ़ चुके हैं। kinematics 1D मतलब मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन, और बात करेंगे आज kinematics 2D का, यानी motioninaplane. देखते हैं क्या है, और उसी में जो आज हम लोग डिटेल्स में स्टडी करेंगे वो है projectile motion। तो फटाफट कॉपी पेन लेके हाँ तैयार हो जानी है, हैंड रिटन नोट्स को सामने रखनी है, तो समझना जरा आसान हो जाएगा। तो पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। इंट्रोडक्शन 2D motion का, इंट्रोडक्शन टू projectile motion। समझते हैं कि क्या है projectile motion। देखो, मान लेते हैं कोई बॉडी है यहां पर और इस बॉडी को फेंके, तो बॉडी पहले यहां पर था और यहां से फेंके तो यहां गया, फिर कुछ देर में बॉडी यहां चला जाएगा, फिर कुछ देर में बॉडी यहां चला जाएगा, फिर कुछ देर में बॉडी यहां चला जाएगा और फिर कुछ देर में बॉडी यहां चला जाएगा। तो देखो, जब बॉडी को फेंकेंगे तो एक ही साथ बॉडी का देखो, मान लेते हैं किसी समय उसका पोजीशन है P और उसका एक्स कोऑर्डिनेट है और इसका वाई कोऑर्डिनेट है, एक ही साथ motioninaplane and projectile motion दोनों की फील दे रहा हूं तुमको, ठीक है। तो जब पार्टिकल को यहां से ऐसे फेंकेंगे तो देखो, तो ये वाला पार्ट हुआ एक्स और ये वाला पार्ट हुआ वाई। हाँ, तो जब पार्टिकल यहां से यहां जाएगा तो क्या उसका एक्स बदलेगा? बिल्कुल। क्या उसका वाई बदलेगा? बिल्कुल। तो क्या उसका एक्स एंड वाई दोनों बदल रहा है? बिल्कुल। तो इसीलिए बोलेंगे इसको 2D motion, यानी एक्स एंड वाई दोनों बदल रहा है, ठीक है। तो जब पार्टिकल पी पॉइंट पोजीशन पर होगा तो यहां से मिलाएंगे पी, पी को मिलाएंगे ओ से, तो मिलाए हो जाएगा ओपी। इसी ओपी को हम लोग बोलते हैं position vector of P with respect to O, यानी ओ से देखेंगे पी को तो पी का पोजीशन वेक्टर ओ के रिस्पेक्ट में ओपी मिल जाएगा। तो जब पार्टिकल मोशन करेगा तो उसका एक्स एंड वाई दोनों बदलेगा, यानी पोजीशन वेक्टर चेंज करेगा। तो 2D motion में पोजीशन वेक्टर पर ध्यान रखना है, आर पर। तो ये था मेरा बॉडी को ग्राउंड से फेंके और यूं करते करते बॉडी ऐसे चला गया। दूसरा केस ऐसा हो सकता है कि बॉडी को हम कहां से फेंकते, किसी ऊंचाई से फेंकते, मान लेते हैं यहां पर थे पहले, यहीं पर से बॉडी को फेंक देते, यूं यूं आ जाता बॉडी, यूं यूं आ जाता बॉडी, मतलब यानी बॉडी पहले यहां था, यहां से बॉडी यहां गया, फिर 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 बॉडी यहां गया। तो projectile motion किसको बोलते हैं? तो जब कहता है बॉडी को या तो ग्राउंड पर से फेंकेंगे, ऊपर या नीचे छोड़ के बॉडी को किसी भी डायरेक्शन में फेंकेंगे, किसी भी हाइट से फेंकेंगे, तो कहलाएगा projectile motion। फिर से समझ दो, बॉडी को vertically up and vertically down को छोड़ के किसी भी एंगल पर, किसी भी एंगल पर और किसी भी हाइट से फेंकेंगे। किसी भी हाइट से का मतलब या तो ग्राउंड से फेंक सकते हो या एक चार मीनार पे चढ़ गए, टावर पे चढ़ गए और वहां से फेंक दिए, तो कहलाएगा projectile motion. किसी भी हाइट से भी हो सकता है, या तो ग्राउंड से फेंक सकते हो या तो किसी ऊंचाई से फेंक सकते हो, ऐसे भी फेंक सकते हो। मान लेते हैं टावर है, ये है टावर, इसको ऐसे फेंक देते हैं, ऐसे ऐसे यूं गिर जाएगा। बिल्कुल ऐसे भी फेंक सकते हैं, ध्यान से देखना, यह है टावर, ऐसे ऐसे फेंक सकते हैं। एक होता है projectile इंक्लाइंड plane पर, मान लेते हैं ये एक प्लेन है, ये एक प्लेन है, बॉडी को लिए यहां से और ऐसे करके फेंके तो बॉडी कैसे ऐसे जाकर ऐसे गिरेगा। You velocity से फेंकते हैं, मान लेते हैं वेलोसिटी फेंकने को यू बोल देते हैं, यू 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 क्या चीज हुआ, फेंकने का वेलोसिटी, फेंकने के वेलोसिटी को क्या बोले, यू बोले। तो यहां से फेंके इस तरह से, मान लेते हैं ये एंगल थीटा है फेंकने का, या ऐसे भी फेंक सकते हो, ऊपर से ही नीचे फेंक देते हैं, ऊपर से, ऊपर से नीचे फेंक देते हैं इससे। तो इन सारे मोशन को बोलेंगे projectile motion. फिर से समझते हैं, कहता है जब बॉडी को वर्टिकली अप और वर्टिकली डाउन छोड़ के किसी भी एंगल पर किसी भी हाइट से फेंकेंगे तो कहलाएगा projectile motion. मतलब अर्थ ग्रेविटेशनल फील्ड में, यानी अर्थ ग्रेविटेशनल फील्ड में बॉडी को किसी भी हाइट से किसी भी एंगल पर फेंकेंगे तो कहलाएगा projectile motion. लेकिन एक बात है कि प्रोजेक्टाइल किसको कहते हैं, प्रोजेक्टाइल, ये प्रोजेक्टाइल क्या होता है, तो कहता है जिस बॉडी को फेंकेंगे ना वही बॉडी को बोलते हैं प्रोजेक्टाइल। ये तो क्लियर हो गया। यानी जैसे ये मार्कर है, इसको फेंकेंगे, स्टाइलस है, इसको फेंकेंगे तो इसी को बोलेंगे प्रोजेक्टाइल। जैसे बॉल को फेंकेंगे तो बॉल ही हो गया प्रोजेक्टाइल, क्लियर है। और उसी का मोशन को स्टडी करेंगे तो हो गया projectile motion, क्लियर है। अब इसमें देखो कुछ कुछ खास बातें हैं, ध्यान रखना है। जब बॉडी को फेंकेंगे हम अर्थ ग्रेविटेशनल फील्ड में किसी भी एंगल पर किसी भी हाइट से तो कहलाएगा projectile motion. तो इसमें कुछ कुछ बातें हैं जिसको ध्यान में रखना है। जैसे देखो बॉडी यहां पर जाएगा तो जी, जी क्या होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, यानी अर्थ हर वस्तु को अपने केंद्र की तरफ खींचती है, ग्रेविटेशनल फील्ड होता है अर्थ का। तो जी होता है जो हम लोग वर्टिकल मोशन में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो जी किधर लगेगा, ऑलवेज डाउनवर्ड लगेगा। जब बॉडी यहां रहेगा तो जी नीचे लगेगा, जब बॉडी यहां रहेगा तब, तब भी जी नीचे लगेगा, और जब बॉडी यहां रहेगा तब भी जी नीचे लगेगा, और जब बॉडी यहां रहेगा तब जी नीचे लगेगा, और जब बॉडी यहां रहेगा तब जी नीचे लगेगा। हर जगह बॉडी पर जी लगेगा, ऐसा नहीं कि जी लगना बंद हो जाएगा, रुका रहेगा तब भी बॉडी पर जी लगेगा।
क्लियर हो गया? यानी जी हो गया एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जो हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड लगेगा। इसमें कैसे लगा? देखो बॉडी पहले यहाँ था, फिर बॉडी यहाँ गया, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ। जी लगेगा नीचे, जी लगेगा नीचे। जी क्या है? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, यानी एक्सेलरेशन है, सीधे सीधे समझो ना, एक्सेलरेशन है जी। इसमें जी किधर लगेगा? इसमें भी जी नीचे लगेगा, कलर थोड़ा बदल लेते हैं। जी किधर लगेगा? नीचे। जी किधर लगेगा? नीचे। जी किधर लगेगा? नीचे। G always vertically downward act करेगा। जैसे बॉडी यहाँ था, फिर यहाँ से बॉडी यहाँ गया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया, जी किधर लगेगा? नीचे। जी हमेशा नीचे लगेगा। ये ऊपर से फेंके, नीचे एरो क्या चीज का दे रहे हैं? जी लगने का, जी लगेगा नीचे। क्लियर है? <clears throat> अब देखो projectile कितने तरह का हो सकता है, आगे लिखेंगे। तो कहता है projectile तीन तरह का होगा जो हम लोग पढ़ाई करेंगे। एक को बोलते हैं ऑब्लिक projectile. ऑब्लिक मतलब तिरछा। देखो ये तिरछा फेंका गया ना, कैटेगराइज कर देता हूं projectile का। देखो इस, इस, इसको और इसको बोलेंगे ऑब्लिक projectile. ऑब्लिक मतलब तिरछा, तो इसको कौन सा बोलेंगे projectile? इसको स्पेसिफिक नाम दिया गया है हॉरिजॉन्टल projectile, यानी बॉडी को जब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फेंकेंगे तो कहलाएगा हॉरिजॉन्टल projectile. अब इसको क्या बोलेंगे? ये भी हो गया ऑब्लिक projectile, यानी तिरछा वाला projectile. इसको क्या नाम दिया गया है? तो इसको नाम दिया गया है projectile on an inclined plane. क्या नाम दिया गया है? Projectile on an inclined plane. ये अप द इंक्लाइंड plane है और ये है projectile on an inclined plane, ये है down the inclined plane. Inclined plane क्या होता है? देखो ढलान टाइप से बना हुआ, नहीं ढलान, ऐसे ही ढलान बना हुआ, और उसी पर बॉडी को फेंकेंगे तो ये हुआ projectile on an inclined plane. ठीक, तो projectile motion कितने तरह का हो गया? ऑब्लिक projectile, हॉरिजॉन्टल projectile और projectile on an inclined plane. देखो एक इंटरेस्टिंग चीज लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि जब किसी बॉडी को फेंक रहे थे ना, ऐसे ऐसे फेंके, ऐसे ऐसे फेंके, ये मेरा फेंकने का वेलोसिटी था। तो, तो सबसे पहले गैलीलियो साहब का नाम सुने हो? गैलीलियो 1632, 1632 ईस्वी में गैलीलियो साहब ने बताया कि जो बॉडी का जो पाथ होता है ना, वो होता है पाराबोलिक, पाराबोलिक पाथ होता है, यानी पाराबोला।
This curve path was shown by Galileo to be a parabola. यानी जब किसी बॉडी को किसी भी हाइट से किसी भी एंगल पर अर्थ ग्रेविटेशनल फील्ड में फेंकेंगे तो वो जिस पाथ को फॉलो करेगा वो पाथ कैसा होगा? पैराबोला का। पैराबोला समझते हो ना, जैसे स्ट्रेट लाइन होता है, सर्किल होता है, उसी तरह से पैराबोला होता है। ये पैराबोला हो गया, ये भी पैराबोला हो गया। पैराबोला वाला ग्राफ भी हम लोग सीखे थे, समझ में आ गया। नेक्स्ट, अभी बताए थे टाइप्स ऑफ projectile motion कितने तरह का होगा। पहला type oblique projectile, oblique projectile motion short में लिख देता हूं मैं। दूसरा टाइप कौन सा होगा? Horizontal, horizontal projectile motion. तीसरा क्या होगा? तीसरा होगा projectile on an inclined plane, projectile on an inclined plane. तीन तरह का projectile motion पढ़ेंगे, ये और ये और ये, तीनों को फिर से देख लें क्या। ऑब्लिक projectile कौन सा था और देख लेता हूं। ऑब्लिक projectile में क्या होता है, बॉडी को ऐसे करके या तो ऐसे फेंको, ये हो गया ऑब्लिक projectile, या बॉडी को किसी ऊंचाई से ही ऐसे फेंक दो, ये भी हो गया ऑब्लिक projectile. वहां पर देखे थे, या बॉडी को यूं फेंक दें, यूं किसी ऊंचाई से यूं ऐसे तिरछा करके फेंक दें, देखे थे ना। तो इस तरह के projectile को बोलेंगे ऑब्लिक projectile, यानी ग्राउंड से यूं फेंक दें या किसी ऊंचाई से ही ऐसे फेंक दें या नीचे करके फेंक दें, ये वाला हो गया मेरा ऑब्लिक projectile. क्लियर है? हॉरिजॉन्टल projectile motion कौन था, पीछे दिखा दूं? यस दिखा देता हूं। कौन कौन ऑब्लिक projectile है बताओ? ये वाला, ये वाला, वो वाला, नहीं ये तो हॉरिजॉन्टल में आ जाएगा। ये वाला हो गया ऑब्लिक projectile, एक दो तीन, ये तीनों हो गया oblique projectile motion. Horizontal projectile motion कौन सा होगा? ये वाला होगा हॉरिजॉन्टल projectile motion. अब projectile on an inclined plane, ये वाला। क्लियर है? अब हम लोग ऑब्लिक projectile motion को डिटेल में पढ़ेंगे। ऑब्लिक projectile motion कॉपी में नोट करो। ऑब्लिक projectile motion, अब यहां देखना स्टार्ट करो। मान लेते हैं एक बॉडी है, उसको फेंके यूं, ध्यान से समझना, और फेंकने का वेलोसिटी जो था ना वो मान लेते हैं यू है, और ये है थीटा। एकदम एक एक छोटा छोटा बात को समझना है। पहले यू को क्या बोलेंगे पहले ये समझाओ। यू को हम लोग बोलेंगे इनिशियल वेलोसिटी, यू को क्या बोलेंगे? Initial velocity. थीटा को क्या बोलेंगे? थीटा को, थीटा को बोलेंगे angle of projection, angle of projection. O हो गया पॉइंट ऑफ projection, ओ को छोड़ देता हूं मैं। अब देखो वेलोसिटी पार्टिकल का यू है, तो बताए थे ना वेलोसिटी में दो दो कंपोनेंट होगा, पार्टिकल एक ही साथ एक्स एक्सिस की तरफ भी जा रहा है और वाई एक्सिस की तरफ जा रहा है, देखे थे हम लोग। तब इसको ऐसे करते हैं ना, इसका कंपोनेंट तोड़ेंगे हम लोग। देखो अगर ये u है तो ये कितना होगा, ये इसको बोलते हैं हम लोग you x, u का x कंपोनेंट और इसको बोलेंगे u का y कंपोनेंट। तो ये अगर u है तो ये क्या हो जाएगा, यस याद कर लेना इसको, u cos theta. ये अगर u है तो उसका x कंपोनेंट हो गया u cos theta, theta angle बनाएगा तो याद रखना u अगर x एक्सिस से थीटा एंगल बनाएगा तो ux हो जाएगा u cos theta. वेक्टर को पढ़े थे हम लोग। और इधर वाला क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा u sin theta. कंपोनेंट में नहीं तोड़ते हो, नहीं पढ़े हो कभी, जैसे ऐसे देखो फिर से समझाता हूँ। जैसे कोई वेक्टर, ये है वेलोसिटी u, u हो गया और ये एंगल है थीटा, तो नहीं तोड़ते, इधर, इधर को बोलेंगे ux, इधर को बोलेंगे uy। Ux मतलब u cos theta, uy मतलब u sin theta, यानी u वेलोसिटी इधर है लेकिन उसका एक कंपोनेंट इधर है जो पार्टिकल को x की तरफ ले जाएगा और दूसरा कंपोनेंट ये है जो पार्टिकल को y की तरफ ले जाएगा। यस, यानी ये पार्टिकल को इधर ले जाएगा और ये वाला पार्टिकल को इधर ले जाएगा, ठीक। हम्म। अच्छा एक बात बताओ, u बराबर, u बराबर हम लोग लिख सकते हैं u x i plus u y j. आराम से पढ़ोगे एकदम, एकदम क्या बोलते हैं इसको, कंसंट्रेशन बना के। U को लिख सकते हैं u x i u y j. U x के जगह क्या रख देंगे, यू एक्स के जगह रख देंगे u cos theta i, और यू वाई के जगह u sine theta j. ये हो गया u x u y, u हो गया इनिशियल वेलोसिटी। अब इसमें एक होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, वो किधर लगता है, जैसे देखो ये अगर एक्स एक्सिस है और ये अगर वाई एक्सिस है तो जी किधर काम करता है, नीचे ना, जी लगता है नीचे, इसी को एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोलते हैं। तो जी का इधर वाला कंपोनेंट क्या है? कुछ नहीं है, यानी एक्सेलरेशन जो मेरा है, एक्सेलरेशन को ए बोलते हैं और यही जी है। तो इधर की तरफ कितना है? बिल्कुल कुछ नहीं है, जीरो है। और ऊपर की तरफ तो है नहीं, नीचे की तरफ है, कितना है? जी है, मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन क्या है? माइनस जे है। यानी ए बराबर यहां पर क्या है, यानी, यानी ए का एक्स कंपोनेंट, यानी इधर एक्सेलरेशन कितना हो गया? जीरो, और ऊपर कितना एक्सेलरेशन हो गया, यानी जे के तरफ कितना हो गया? माइनस जी ना। इसको लिख देंगे A zero I plus minus G into J. अब एक बात तुमको ध्यान में रखना, हम हमेशा बात करेंगे इसका, from concept of projectile motion, ऐसे ही लिखेंगे हम लोग, from concept of projectile motion. U X बराबर क्या लिखेंगे? You x बराबर, you x बराबर हो जाएगा you cos theta. बहुत बढ़िया। यू वाई बराबर क्या लिखेंगे? यू वाई बराबर क्या लिखेंगे? U sine theta. A X बराबर क्या लिखेंगे? ए एक्स बराबर इधर की तरफ कितना एक्सेलरेशन है, यहां से देखो जीरो, और ए वाई यानी वाई की तरफ कितना एक्सेलरेशन है, जो जे का कोफिशिएंट होगा माइनस जी। कितना क्लियर है? अच्छा से आगे बढ़ जाए। पूरे कहानी को फिर से समझाता हूं तुझको, फिर से। हम लोग क्या किए थे, एक बॉडी था यहां पर, ठीक, उसको हम लोगों ने you velocity से फेंका था, और वो अगर थीटा एंगल पर फेंकते तो इधर का वेलोसिटी का कंपोनेंट होगा और इधर कंपोनेंट होगा। बोलो तो इधर कितना होगा, you x बराबर, you x बराबर you cos theta. इसके वजह से पार्टिकल किधर जाएगा, इधर जाएगा। और इधर वाला कंपोनेंट क्या होगा, यू वाई होगा। यू वाई बराबर क्या लिखेंगे, you sine theta. इसके वजह से पार्टिकल किधर जाएगा, ऊपर जाएगा। तो गैलीलियो साहब सोलह सौ सिक्सटीन थर्टी टू में ये बता दिए थे कि इसके कारण इधर जाएगा और इसके कारण इधर जाएगा और दोनों मोशन एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होगा। तो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं projectile motion जो है ना वो कॉम्बिनेशन है, एक हॉरिजॉन्टल मोशन और दूसरा हो गया वर्टिकल मोशन। यहां तो पहले वर्टिकल वाला लिख दिया ना, तो पहले ये वाला देखो, यानी इसके वजह से पार्टिकल किधर जाएगा, यू वाई जाएगा, यू वाई बराबर you sine theta. इसके वजह से पार्टिकल किधर जाएगा, यूं जाएगा, यूं यूं जाएगा, यूं जाएगा, यूं जाएगा और इस तरह से आ जाएगा।
पहला बात समझ गया, ये वर्टिकल मोशन हो गया। अब प्लस यहां लिखा हुआ, प्लस क्या लिखा हुआ है, plus. Vertical motion plus horizontal motion. Horizontal motion यहां पर क्या है, यू एक्स है, यू एक्स, और यू एक्स बराबर क्या लिखेंगे यहां पर, यू कॉस थीटा। यस, तो गैलीलियो साहब ने 1632 में बता दिया था कि projectile motion एक कॉम्बिनेशन है हॉरिजॉन्टल मोशन का एंड वर्टिकल मोशन का, और दोनों वो एक दूसरे का इंडिपेंडेंट होगा। क्लियर है? नीचे में लिखा हुआ भी है, projectile is basically combination of two linear motions happening simultaneously, जो एक साथ होता है, that is we can do it easily with the knowledge of motion in one dimension and vector resolution. यानी वेक्टर का जो रेजोल्यूशन करते हैं ना, उस रेजोल्यूशन मतलब कंपोनेंट तोड़ना, वेक्टर का कंपोनेंट जैसे ये था ना, ये वेक्टर का कंपोनेंट था, यू इधर है तो u cos theta, u sin theta, ये वेक्टर का रेजोल्यूशन हो गया, यानी वेक्टर में पढ़े थे कंपोनेंट निकालना, वो वाला चीज हो गया। तो इसके आधार पर इधर वाला बताएगा वर्टिकल मोशन और इधर वाला बताएगा हॉरिजॉन्टल मोशन। और उस जैसे कि पार्टिकल मान लेते किसी समय यहां पर आ गया, यहां पर, तो इसका मतलब हुआ ये वाला पार्ट मेरा एक्स था और ये वाला पार्ट मेरा वाई था, ठीक। तो ये हो गया एस एक्स, एक्स के तरफ डिस्प्लेसमेंट, और ये हो गया एस वाई, वाई के तरफ डिस्प्लेसमेंट। तो यानी ये जो दूरी तय किया इसके वजह से ना, ये नहीं होता तो इधर नहीं आता, और देखो ये इसके वजह से ये दूरी तय हुआ, इसीलिए हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों मोशन होगा और दोनों एक साथ होगा और वो दोनों एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होगा। बात क्लियर है? अब जब वो दोनों एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है तो अगर एक्स एक्सिस की तरफ मोशन होगा तो ये सब फार्मूला हम लोगों को लगाना है। जैसे हम लोग पढ़े थे ना, v is equal to u plus a t होता है, तो यहाँ लिखेंगे v x u x a x, यानी v x is equal to u x plus a x into t. जैसे हम लोग पढ़े थे ना, s is equal to u t plus half a t square, तो यहाँ पर एस एक्स ले लेंगे, यू एक्स ले लेंगे, ए एक्स ले लेंगे। यहाँ पर तो एक बात क्लियर है कि ये ए एक्स बराबर यहाँ पर कितना है, ये ए एक्स बराबर यहाँ पर जीरो है, याद रहेगा। ए एक्स बराबर यहाँ क्या है, जीरो है, और ए वाई बराबर यहाँ कितना है, ए वाई बराबर माइनस जी, जा रहा इधर लेकिन एक्सेलरेशन है नीचे।
हम्म, उसी प्रकार से होता है V square is equal to U square plus two A S होता है। तो यहाँ लिखेंगे V x x square U x square two A x, ऐसे लिखेंगे जनरल। तो इसमें भी वही लिखेंगे, जैसे होता है ना v is equal to U plus A into T, जैसे शुरू तो बाद का वेलोसिटी वी वाई बराबर U Y plus A Y into T, बना के दिखाऊंगा कैसे होता है, है ना। जैसे S is equal to U T plus half A T square, सब में वाई लगा देंगे, नहीं S Y, S Y, S Y. उसी प्रकार से v square is equal to U square plus two A S होता है, तो भी ऐसे लगा देंगे, ऐसे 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 ऐसे। ये सब क्लियर है बिल्कुल। और ये दोनों एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ जब हम ये लिखेंगे तो उस समय इससे कोई मतलब नहीं है हमको, जब ये लिखेंगे उस समय इससे कोई मतलब नहीं रहेगा मेरा। यहाँ पर ए एक्स बराबर क्या होगा, जीरो, यानी ये वाला पार्ट तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा हमेशा, है ना। तो अब हम लोग क्या करेंगे, projectile motion में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हम लोगों को समझना पड़ेगा। जैसे क्या है देखो, जैसे velocity at any time T, velocity at height H, यानी वेलोसिटी टी के टर्म में, टी टाइम पर कितना वेलोसिटी होगा। दूसरा है जब पार्टिकल एच ऊंचाई पर जाएगा, एच ऊंचाई पर, तो वेलोसिटी कितना होगा। यानी पहला है वेलोसिटी टी के टर्म में, दूसरा है वेलोसिटी ही एच के टर्म में, दोनों क्लियर हो गया। और तीसरा है मैक्सिमम हाइट, वो क्या होता है, जैसे पार्टिकल को फेंके तो यूं गया यूं गया यूं गया, सबसे ज्यादा ऊंचाई यहाँ ना गया, तो ये वाला हाइट को हम लोग क्या बोलेंगे, ये वाला हाइट को बोलेंगे मैक्सिमम हाइट। तो वो वाला निकालेंगे, यानी वेलोसिटी एट टाइम टी, यानी वेलोसिटी का वैल्यू टी के टर्म में। दूसरा है वेलोसिटी का वैल्यू हाइट के टर्म में, और तीसरा है मैक्सिमम हाइट, और अगला क्या है हॉरिजॉन्टल रेंज। वो क्या होता है हॉरिजॉन्टल रेंज, ये वाला दूरी जो होगा ना एस एक्स बोल सकते हो, एस एक्स ही मेरा रेंज हो गया, यानी यहां से फेंके तो यहां पहुंच गया, तो इसको बोलेंगे रेंज। टाइम ऑफ फ्लाइट वो क्या होता है, जैसे फेंकेंगे ना यूं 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 करके ऐसे करके जाएगा, तो यहां पर तो टी बराबर जीरो पर होगा, यानी शुरू में यहां पर है और फेंके तो सबसे अंतिम में यहां पर पहुंच गया ना, तो यहां तक का जो टाइम होगा ना उसको बोलेंगे time of flight. Equation of trajectory वो क्या होता है, जैसे ये पाथ है ना, इस पाथ का क्या इक्वेशन होगा वो जानना है। तो ये सबको एक एक करके हम लोग डील करते हैं। तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं वेलोसिटी एट टाइम टी कैसे निकालें। देखो मान लेते हैं ये बॉडी है और इस बॉडी को हमने यूं फेंका यूं, ठीक, और जो बॉडी को फेंका और फेंकने का वेलोसिटी था मेरा यू, यू क्या हो गया, फेंकने का वेलोसिटी ऐसे है यू, और ये एंगल था थीटा, थीटा एंगल पर फेंके मान लेते हैं, वेक्टर के रूप में दिखा देता हूं इसको, वेक्टर के रूप में। अब इसका कंपोनेंट तोड़ेंगे, इधर जो कंपोनेंट होगा ये वाला, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, you x बोलते हैं। क्या बोलते हैं, you x बराबर क्या होगा, you cos theta. और इधर वाला कंपोनेंट को क्या बोलेंगे, यू वाई बराबर क्या होगा, you sine theta. ये वाला हो जाएगा ये, यानी ये हो गया you x और ये हो गया यू वाई. You x के वजह से इधर जाएगा और यू वाई के वजह से इधर जाएगा। तो सबसे पहले वेलोसिटी एट टाइम टी की बात कर रहे थे ना, शुरू में यहाँ था और बाद में मान लेते हैं यहाँ आ गया, यहाँ टी टाइम पर। तो टी टाइम पर वेलोसिटी का डायरेक्शन किधर होगा, यूं हो जाएगा, यूं। वेलोसिटी एट टाइम टी को वी से डिनोट करते हैं। अब देखो शुरू में यहाँ पर वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल के साथ कितना एंगल बना रहा है, थीटा। तो यहाँ पर भी ये वाला जो पार्ट है ये, तो क्या हॉरिजॉन्टल से ये एंगल पहले यहाँ था, देखो ऐसे ऐसे फेंक के धीरे धीरे ऐसे गया, तो ये वाला एंगल ये वाला एंगल से कम होगा कि ज्यादा कि बराबर, क्या कम ज्यादा कम होगा ना, धीरे धीरे क्या हो रहा है, घटते जा रहा है ना, घटते जा रहा है। तो इसको थीटा माने तो इसको थीटा माने, बिल्कुल नहीं, इसको अल्फा मान लेते हैं। बहुत अच्छा। तो अब ये वाला पार्ट मेरा क्या हो गया, we x हो गया, ये वाला पार्ट क्या हो गया, we x हो गया, और ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट हो जाएगा वी वाई। जैसे u का एक पार्ट हो गया you x, एक पार्ट हो गया यू वाई, उसी प्रकार से v का एक पार्ट होगा we x, दूसरा पार्ट होगा वी वाई, ठीक है। और ये टाइम t पर है, कब का टाइम है ये, ये t बराबर जीरो है और ये टाइम t बराबर t है, यानी t time की कहानी है ये। तो सबसे पहले हम लोग छोटी-छोटी बातें समझते हैं। इनिशियल वेलोसिटी लिखेंगे क्या है, आराम से समझना, मजा आ जाएगा। इनिशियल वेलोसिटी क्या है यहाँ पर, इनिशियल वेलोसिटी मेरा यहाँ u है। अच्छा, u मेरा इनिशियल वेलोसिटी है, क्या लिखेंगे, u को लिखेंगे u x i u y j, u को लिखेंगे u x i plus u y j लिखेंगे, x component y component, very good. तो you x का वैल्यू कितना हो जाएगा यहाँ पर, you x का वैल्यू है u cos theta I, U Y का you sine theta J. बहुत बढ़िया। बोलेगा इनिशियल वेलोसिटी, ये एंगल ऑफ projection कितना होगा, अगर ये टेन थीटा निकालना होगा तो कैसे निकालेंगे, टेन थीटा बराबर देखो ये टेन थीटा बराबर ये बटा ये होगा, ये बराबर कितना होगा यू वाई और ये वाला कितना होगा you x. याद रहे इसको वो लिखेंगे यू वाई और इसको लिखेंगे you x. ये तो इनिशियल का कम, काम था। अब टी टाइम पर के बारे में बात करते हैं, वेलोसिटी एट टाइम टी। अब आया मेरा वो हेडिंग जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, velocity at time T. V से डिनोट करेंगे, वी से, और उसका भी पहले पढ़े थे ना, उसका भी एक्स कंपोनेंट आएगा और उसका भी वाई कंपोनेंट आएगा, V X I plus V Y J. देखो you x इधर है, we x इधर है, तो we x बराबर कैसे लिखेंगे, तो पहले पढ़े थे ना, v बराबर u plus A T, u plus A T, और ये तो हम लोग को यहां पर कितना है इसका वैल्यू जीरो है, यानी we x बराबर you x हो गया, we x बराबर you x, और you x का मान कितना है you cos theta. अरे यार गजब, ये तो कांस्टेंट हो गया ना। कांस्टेंट का मतलब शुरू में एक्स एक्सिस की तरफ वेलोसिटी था मेरा you cos theta, अब बाद में भी एक्स एक्सिस की तरफ वेलोसिटी कितना हो गया, ये भी हो गया you cos theta है। अब देखो ये अगर u है तो इसको u cos theta लिखे, अगर ये v था तो इसको क्या लिखते, v cos alpha लिखते, और ये जो vx है ना वो ux के बराबर है, यानी ये जो मेरा किसके बराबर है ux के बराबर, यानी ये u cos theta के बराबर है। अच्छा, यानी t time पर जो वेलोसिटी है x axis की तरफ और शुरू में जो वेलोसिटी है x axis की तरफ, दोनों हो जाएगा बराबर। क्यों? क्योंकि x direction में एक्सेलरेशन जीरो है, जब एक्सेलरेशन जीरो है तो वेलोसिटी चेंज नहीं करेगा, जब वेलोसिटी चेंज नहीं करेगा तो शुरू में जितना वेलोसिटी बाद में भी उतना ही वेलोसिटी, तो बाद का वेलोसिटी शुरू के वेलोसिटी के बराबर होगा। तो बाद का वेलोसिटी मान लेते हैं v cos alpha है और शुरू का वेलोसिटी मान लेते हैं u cos theta है, और दोनों बराबर हो जाएगा, यानी v cos alpha बराबर u cos theta। बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है, इसको याद कर लेना है, ठीक है, वेरी गुड। उसी प्रकार से वी वाई बराबर कैसे निकालेंगे, वी वाई बराबर वी वाई कैसे निकालेंगे, वी वाई, वी वाई बराबर u plus A T, v बराबर u plus A T, ध्यान से देखना है। वी वाई यू वाई बराबर हो जाएगा यू वाई अब प्लस ए वाई के जगह माइनस जी इंटू टी कर सकते हैं, अगर वी वाई का वैल्यू दिया हुआ नहीं रहेगा तो।
क्वेश्चन में, क्वेश्चन के हिसाब से करना है इसको। तो इसको यहाँ पर तो वी वाई यू वाई बराबर कितना है, u sine theta minus g t, यानी ये वाला पार्ट कितना हो गया वैल्यू मेरा, ये हो गया u sine theta minus g t. Very good. तो वेलोसिटी एट टाइम टी क्या बोलेंगे, वी बराबर वी एक्स की तरफ कितना हो गया, you cos theta हो गया, you cos theta, और ये हो जाएगा आई। और वी वाई बराबर कितना होगा, u sine theta minus g t, और ये होगा जे। अब कभी कभी पूछेगा कि ये एंगल कितना होगा, अल्फा, तो टेन अल्फा बराबर कैसे निकालेंगे हम लोग, टेन अल्फा बराबर जैसे यहाँ टेन थीटा निकाले थे ना यू वाई बटा यू एक्स, उसी प्रकार से टेन अल्फा बराबर क्या हो जाएगा, देखो ये है वी वाई, ये वी वाई ये बराबर हो गया, ये हुआ वी वाई और ये हुआ वी एक्स, तो टेन अल्फा बराबर क्या लिखेंगे, V Y by V X लिख दें, V Y by V X लिख दें क्या, लिख दीजिए। तो वी वाई की जगह क्या रखें, u sine theta minus g t, u sine theta minus g t रखेंगे। अब we x के जगह, we x के जगह you x यानी you cos theta. Clear है बात? एक बार फ्रेश रिव्यू कर लेते हैं, है ना। बॉडी को यहाँ से फेंके थे और मान लेते हैं ऐसे गया, जो फेंके थे वो था यू और वो एंगल थीटा था, इधर का कंपोनेंट और इधर का कंपोनेंट, इसको बोले थे you x और इसको बोले थे यू वाई, इसके वजह से इधर जाएगा, ठीक। किसी समय यहाँ पर गया, किसी टाइम टी पर यहाँ को ले ले, वेलोसिटी किधर, किधर होगा, पाथ के टेंजेंट की तरफ होगा, इधर हुआ वी। जब पार्टिकल यहाँ आएगा तो वेलोसिटी किधर होगा, इधर होगा वी। जब पार्टिकल यहाँ आएगा तो वेलोसिटी किधर होगा, इधर होगा वी। ठीक है, ध्यान से समझना, ध्यान से। आप देखो ये एंगल अगर थीटा है तो इधर वाला वेलोसिटी कितना होगा, you cos theta, और इधर वाला कितना होगा, you sine theta. तो जब पार्टिकल यहाँ आएगा तो ये एंगल चेंज होगा, अल्फा बनेगा, लेकिन इधर वाला जो वेलोसिटी है we x जो बाद में होगा ये you cos theta के बराबर ही होगा, ध्यान रहे you cos theta के बराबर भी होगा। जब यहाँ पर भी आएगा तो ऐसे होगा, ये होगा एक्स कंपोनेंट और ये होगा वाई कंपोनेंट। ये we x जो होगा हमेशा कितना होगा, you cos theta. जैसे पार्टिकल यहाँ पहुँचा तो यहाँ पर we x बराबर क्या होगा, you cos theta. Confuse नहीं करना है।
एक्स एक्सिस के तरफ एक्सेलरेशन जीरो था ना, तो एक्स एक्सिस की तरफ एक्सेलरेशन जीरो था, तो v बराबर u plus a into t था, तो ये हो गया जीरो। तो we x बराबर हमारा क्या हो गया, you x हो गया, यानी बाद का जो वेलोसिटी होगा ना शुरू के वेलोसिटी के बराबर रहेगा। यानी यहाँ पर और यहाँ पर, यहाँ पर जितना हॉरिजॉन्टल में, यहाँ पर भी उतना ही रहेगा, यहाँ पर भी उतना ही रहेगा और यहाँ पर भी उतना ही रहेगा। और ये हो गया मेरा मैक्सिमम हाइट, ये क्या हो गया मेरा मैक्सिमम हाइट। मैक्सिमम हाइट पर वी वाई बराबर कितना होगा, ऊपर की तरफ जाएगा नहीं ना, नहीं, तो इधर कितना हो जाएगा, इधर हो जाएगा you cos theta. तो एक बात समझ में आया कि बॉडी को जब फेंकेंगे ना ग्रेविटेशनल फील्ड में किसी एंगल पर, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी का जो कंपोनेंट होगा ना शुरू में, वही रहेगा हर जगह, हर जगह, यानी X component of velocity constant रहेगा। ये बात तो क्लियर हो गया होगा। यस, तो कुछ देखते हैं आगे। कहते हैं सवाल ही जवाब है, सवाल बनाएँगे सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा, मतलब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, पहले पढ़ो तब तक मैं फोटो बनाता हूं। पढ़ लिया, देखो कैसे है, स्टार्ट करते हैं। पढ़ लिए ना। एक बॉडी है उसको फेंकेंगे 50 मीटर पर सेकेंड से 60 डिग्री के एंगल पर। तो मान लेते हैं कि u है कितना है 50, 50 लिखता हूं, मीटर पर सेकंड छोड़ देता हूं। कितना एंगल पर फेंके हैं, 60 डिग्री पर फेंके, 60 डिग्री के एंगल पर फेंके, ठीक, यूँ फेंके हैं। कहता है find magnitude of velocity when it makes 30 degree with horizontal. बहुत बढ़िया, वेलोसिटी यहाँ ले जाएँगे, यहाँ का वेलोसिटी मान लेते हैं v है। कहता है इस समय वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड बताओ जब ये हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री का एंगल बनाएगा। क्लियर है बात? फेंके थे कितना पर, 60 डिग्री पर फेंके थे। और कहता है कि जब वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री का एंगल बनाएगा उस समय का क्या पूछ रहा है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी, यानी ये वाला चीज पूछ रहा है, ये, ये वाला चीज क्या ये पूछ रहा है। तो बनेगा क्या, अभी तो सीखा है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होगा, यहां पर मेरा we x है नहीं, और यहां पर मेरा you x है, तो पढ़े थे ना we x बराबर you x, yes, तो इसी को तो मार लेना है। You x बराबर क्या, 50 कॉस 60 डिग्री, 50 कॉस थीटा, यानी इसके जगह क्या रख देंगे 50 कॉस थीटा, थीटा के जगह 60 डिग्री।
ये हुआ we x का वैल्यू, नहीं we x का वैल्यू पहले रख देते हैं। तो we x बराबर यहाँ पर कितना है, भी, भी इधर इसका वी वाई हो जाएगा, तो भी कॉस थर्टी होगा ना इसका, v cos थर्टी डिग्री, ये हो जाएगा भी कॉस थर्टी डिग्री, बाद वाला हो गया, शुरू वाला कितना है पचास कॉस सिक्सटी डिग्री, पचास कॉस सिक्सटी डिग्री। सॉल्व तो करना है, कर हो जाएगा, हो जाएगा क्या, v cos सिक्सटी जगह रूट थ्री बाय टू कर देंगे, यहाँ पचास हुआ कॉस सिक्सटी की जगह वन बाय टू कर देंगे, तो ये टू टू कट जाएगा ना, तो v बराबर कितना होगा पचास भागा रूट थ्री। नहीं समझ में आया, ये दो दो कट गया, v root three बराबर पचास, तो v बराबर पचास बटा रूट थ्री। हाँ समझ में आ गया। तो समझ में आया क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन में कह रहा था कि पचास मीटर पर सेकेंड से साठ डिग्री पर फेंके, तो कहता है वेलोसिटी जब हॉरिजॉन्टल से थर्टी डिग्री का एंगल बनाने लगेगा तो उस समय वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना होगा। तो u cos theta v cos alpha बराबर कर देना है। मजा आया पूरा। नेक्स्ट देखते हैं। ओ ऑल्सो फाइंड टाइम, टाइम भी पूछ रहा है, ये टाइम कौन सा होगा, ये टाइम कौन सा था, ये टाइम था t बराबर जीरो का, और ये कौन सा टाइम था, टाइम था ये t बराबर t का। हम्म, तो टाइम पूछ रहा है, टाइम, तो यहां पर हम लोग पढ़े थे ना टेन अल्फा बराबर वी वाई बटा we x, ये वाला हो जाएगा ना वी वाई, पढ़े थे। तो टेन अल्फा बराबर वी वाई बटा we x, ये अल्फा था मेरा, ये है अल्फा, इसी को ना अल्फा बोले, इसको थीटा माने थे ना शुरू में। तो वी वाई बराबर क्या होगा, वी वाई बराबर u sine theta minus g t u cos theta. समझना है अच्छा से। ये टेन अल्फा और कितना होगा, वी वाई बटा we x होगा, वी वाई, वी वाई की जगह क्या रख देंगे, अल्फा की जगह थर्टी कर दूं, अल्फा की जगह थर्टी कर देते हैं। You sine theta ये था ना, यू वाई की जगह क्या था पचास, यू वाई की जगह क्या था फिफ्टी साइन सिक्सटी डिग्री ना, पचास को सिक्सटी है, पचास साइन सिक्सटी, तो यहां पर क्या हो जाएगा पचास sine sixty degree minus g के जगह दस और टाइम निकालना थर्टी, आई you cos theta पचास cos sixty degree, very good. Tan thirty की जगह कितना रख देंगे वन बाय रूट थ्री, धीरे धीरे याद हो जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। पचास कॉस सिक्सटी मतलब पचास, और कॉस सिक्सटी की जगह कितना रख देंगे, साइन सिक्सटी की जगह रूट थ्री बाय टू, यहाँ हो गया टेन इंटू टी डिवाइडेड हो गया फिफ्टी, और यहाँ पर हो गया वन बाय टू।
तो वन बाय रूट थ्री निकाल लोगे time, one by root three is equal to, देखो यहाँ से कट गया ट्वेंटी फाइव हो गया, ट्वेंटी फाइव रूट थ्री हो गया ना, यहाँ पर हो गया टेन टी, और यहाँ कितना हो गया ट्वेंटी फाइव हो गया। बहुत बढ़िया। अब इसको इधर गुना कर देते हैं, तो इसको अगर इधर गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, इसको इधर गुना करेंगे ट्वेंटी फाइव होगा, और इसको इधर गुना करेंगे तो सेवेंटी फाइव हो जाएगा, हो जाएगा ना, और यहाँ हो जाएगा टेन रूट थ्री टी। अब इसको इधर कर लेते हैं, इसको इधर कर लेते हैं, टेन रूट थ्री टी बराबर इधर पचास हो जाएगा, तो टी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, टी इज इक्वल टू, तो टी इज इक्वल टू हो जाएगा फाइव, ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, तो टी इज इक्वल टू हो जाएगा five by root three. Clear है? इस क्वेश्चन को ट्राई करके देखते हैं, जेईई मेन 2022 में पूछा हुआ है। क्या है क्वेश्चन जरा पढ़ के देखो, तब तक मैं फोटो बना देता हूं। फील करनी है ना, सवाल बनाते जाएँगे, कॉन्फिडेंस आ जाएगा धीरे धीरे। कॉन्फिडेंस लानी है तो सवाल बनाना पड़ेगा, सवाल ही सारे सवालों का जवाब है। तो देखते हैं हम लोग क्या है, पढ़ लिए, देखिए क्या है क्वेश्चन। बॉडी को फेंके हम लोग 20 मीटर पर सेकेंड से, 20 मीटर पर सेकेंड से फेंके, कितना है 20 मीटर पर सेकेंड। कितना एंगल पर फेंके, अल्फा एंगल पर फेंके, ये एंगल दिया हुआ अल्फा। कहता है कि 10 सेकेंड के बाद, कितना सेकेंड के बाद, 10 सेकेंड के बाद, ये टी बराबर हमारा जीरो पर है। वीडियो को पॉज करोगे, खुद से ट्राई करोगे पहले, तब मजा आएगा। उसके बाद टी बराबर 10 सेकेंड पर मान लेते हैं यहां आ गया, और उस समय उसका वेलोसिटी हो गया v, और उस समय ये एंगल बनाने लगा बीटा, तो ये मेरा हो जाएगा vx और ये वाला हो जाएगा मेरा vy, इधर हो जाएगा ux, इधर हो जाएगा uy। तो क्वेश्चन ये बोल रहा है कि टेन बीटा का वैल्यू कितना होगा, g बराबर 10 लेना है। तुमको पता है टेन बीटा बराबर कितना होगा, टेन बीटा, टेन बीटा का मान निकालना है। टेन बीटा तो पता है ना क्या लिखेंगे, V Y by V X लिखेंगे। टेन बीटा बराबर क्या होगा, ये हो गया वी वाई और ये हो गया V X, V Y by V X लिखेंगे tan beta. Very good. V Y के जगह क्या रख देंगे, वी वाई के जगह u minus G T, V बराबर u plus A T होता है ना, u plus A T, और इधर तो हम लोग you x ही जानते हैं ना, v बराबर u plus A T नहीं होता है, v बराबर u plus A Y into T लिखेंगे, और we x तो you x के बराबर होगा ना। हम्म, तो ए वाई के जगह माइनस जी लग दिए, यू वाई के जगह कितना हो जाएगा, twenty cos alpha, twenty sine alpha, twenty sine alpha हो जाएगा, twenty cos alpha, twenty sine alpha, ये हो गया जी टी। यहाँ पर टी बराबर क्या लेना, टी बराबर तो दस है, क्लियर दिया हुआ है, टी की जगह कितना ले लेना है, दस ले लेना, तो यहाँ टी बराबर दस ले ना लो, जी के जगह दस और टी के जगह दस, जी इंटू टी है। You x के जगह कितना रख देंगे, twenty cos alpha, twenty cos alpha, yes. तो टेन बीटा बराबर वन सेकेंड कितना आया, tan beta is equal to, अब देखो भागा देते ना, बीस कॉस अल्फा बाय बीस साइन अल्फा बाय बीस कॉस अल्फा कर देता हूं मैं, twenty cos alpha divided by twenty sine alpha by twenty cos alpha, फिर से लिख देता हूं मैं, देखो ट्वेंटी साइन, ये दोनों में भगा देते हैं ना, इससे डिवाइड कर देते हैं, twenty sine alpha, twenty sine alpha, twenty cos alpha कर देते हैं। यहाँ पर hundred by twenty cos alpha, यहाँ हो गया hundred by twenty cos alpha, हम्म, ये हो गया tan beta. Tan beta is equal to क्या हो जाएगा, twenty by twenty cancel, sine alpha by cos alpha, tan alpha बन गया। और यहाँ हो जाएगा five, five by cos alpha. तुमको पता है कॉस का उल्टा क्या होता है, टेन अल्फा, और कॉस का हो जाएगा sec alpha. One by cos alpha is equal to sec alpha. Clear है, अच्छा से क्लियर है, वेरी गुड। कौन सा ऑप्शन होगा देख लो, tan alpha minus five sec alpha. तो थोड़ा सा पेशेंस रख के सवाल को बनाएंगे तो सारा सवाल बन जाएगा, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, है ना। अब हम लोग वेलोसिटी एच के टर्म में देखेंगे, यानी वेलोसिटी एट हाइट एच मतलब क्या होगा, जैसे बॉडी को यहां से फेंके, फेंके यहां से you velocity, तो जब ये एच ऊंचाई पर चला गया तो उस समय उसका स्पीड मान लेते हैं भी हुआ। वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को स्पीड बोलते हैं, ये सब पता है ना। वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को क्या बोलेंगे, स्पीड बोलेंगे। तो शुरू का स्पीड है कैपिटल यू, अब और मान लेते हैं इसको फेंके थीटा एंगल पर, और बाद का वेलोसिटी हो गया v और उसका मैग्नीट्यूड हो गया स्पीड, और वो एंगल हम मान लेते हैं कि अल्फा बना रहा है। तो हम लोगों को सिर्फ h के टर्म में स्पीड को देखना है। ये तो पता है ना, ये हुआ we x और ये हुआ वी वाई। एच के टर्म में, इससे पहले हम लोग टी के टर्म में निकाले थे, अब एच के टर्म में बात करें, एच के टर्म में बात करेंगे तो v बराबर जब चाहिए हमको, तो v बराबर निकालने के लिए we x चाहिए और वी वाई चाहिए, यानी वेलोसिटी एट हाइट एच चाहिए, तो v का एक्स कंपोनेंट और v का वाई कंपोनेंट दोनों चाहिए ना, बिल्कुल। तब सवाल है कि v का एक्स कंपोनेंट कितना होगा, ये हम लोग को पता है v बराबर u प्लस ए टी, बहुत बढ़िया। और ये तो हम लोगों को पता है जीरो होगा, यानी v x is equal to u x, यानी v x is equal to u x, और यू एक्स मतलब क्या हो जाएगा, you cos theta ना, कंफ्यूजन है, यू एक्स मतलब you cos theta, हर जगह तो एक ही चीज आ रहा है ना, यू वाई के जगह you sine theta. तो मेरा ये वाला तो खत्म हो गया, क्योंकि इसको तो एच से कोई लेना देना है नहीं, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हमेशा वेलोसिटी कांस्टेंट रहता है। अब सवाल उठता है कि वी वाई क्या होगा, वी वाई एच के टर्म में, तो एच के टर्म में वेलोसिटी का फार्मूला होता है ना, we square बराबर u square plus two A S होता है। तो ऐसे कर देता हूं, वी ऐसे कर देता हूं, ऐसे ऐसे ऐसे। जब बॉडी को यहां से यहां जाएगा, बॉडी यहां से यहां जाएगा, तो ऊंचाई गया एच, और ये वाला वी वाई हो गया, तो v y square is equal to u y square, u y की जगह क्या रख देंगे, u sine theta, u sine theta square कर देता हूं, प्लस टू ए वाई की जगह कितना कर देंगे, पता है ना, a y, a y a x बराबर हम लोगों का कितना होता था जीरो, और ए वाई बराबर कितना होता है माइनस जी, तो ए वाई की जगह कितना रख देंगे माइनस जी। ए वाई बराबर माइनस जी क्यों होता है, क्योंकि इधर होता है ना जी, ए का मान इधर होता है, तो जी नीचे की तरफ लगता है, तो ए वाई मतलब ऊपर कितना हुआ, ऊपर का कंपोनेंट, तो माइनस जी हो गया ना। एस वाई बराबर क्या हो गया, एच हो गया, एच। तो v y square is equal to u sine theta square minus two g h हो जाएगा। अगर ये भी स्क्वायर को हटाएंगे, स्क्वायर को हटाएंगे तो रहने देता हूं, स्क्वायर को हटा दें, हटा देता हूं। V y is equal to क्या आएगा, इसको हम लोग रूट कर देंगे ऐसे, अब प्लस माइनस कर देंगे, प्लस माइनस भी करना, स्क्वायर है ना, रूट में जाएगा तो प्लस माइनस जाएगा। तो वेलोसिटी कितना होगा हमारा, v का मान कितना होगा, v का मान हो जाएगा V X I V Y J. V X की जगह कितना रख देंगे, you cos theta रख देंगे, ये हो गया आई। और वी वाई की जगह कितना रख देंगे, प्लस माइनस करके u sine theta square minus two G H, और ऐसे करके जे रख देंगे। और वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड को बोलते हैं स्पीड, इसको क्या बोलेंगे, स्पीड, स्पीड। तो ये बराबर क्या होगा, अगर v बराबर इतना है तो सबको पता है ना, we x square करेंगे और v y square करेंगे और इसको कर देंगे रूट। We x के जगह कितना रख देंगे, u cos theta, u cos theta को स्क्वायर कर देता हूं। ये हुआ मेरा v x square. V y square क्या हो जाएगा, वी वाई इसको स्क्वायर करोगे, यहां भी दिया हुआ था you sine theta था ना, you sine theta इसका square minus two G H, इस सारे को क्या करेंगे, अंडर रूट कर देंगे, बराबर कितना होगा, बराबर हो जाएगा, देखो यहाँ u square cos square theta, यहाँ u square sine square theta, तो ऐसा करता हूँ ना you square को कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ क्या बचेगा, कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा, वेरी गुड। यहाँ पर क्या बचेगा, साइन स्क्वायर थीटा बचेगा, कॉमन ले लिए इसको, अब minus two G H, minus two G H, और इसको ऐसे कर देता हूं मैं, यू एस ये बराबर तो हम लोग को पता है कि वन होगा, तो v is equal to कितना हो जाएगा, v is equal to, v is equal to हो जाएगा, ये हो जाएगा यू स्क्वायर, यू स्क्वायर ये वन और माइनस टू जी एच। हम्म, क्या समझ में आया उसको मैं फाइनली समझा देता हूं, उसको हमेशा याद रखना है, बहुत मजा आएगा। इसमें एक देखो थीटा है कहीं क्या, नहीं, तो इसका मतलब स्पीड जो होगा ना थीटा से इंडिपेंडेंट होगा, इसको याद कर लेना, मैं समझाता हूँ अगला फोटो से। कहने का मतलब हुआ कि अगर किसी बॉडी को फेंकेंगे ऐसे you speed से फेंके, थीटा एंगल पर फेंके, थीटा एंगल पर, कितना एंगल पर, थीटा एंगल पर फेंकेंगे, और जब वो एच ऊंचाई पर पहुंच जाएगा, कितना ऊंचाई पर, एच ऊंचाई पर, जब वो एच ऊंचाई पर पहुंच जाएगा तो उस समय जो उसका स्पीड होगा थीटा पर डिपेंड नहीं करेगा और वो बराबर हो जाएगा U square minus two G H. ध्यान रखना, यानी सिर्फ स्पीड पर डिपेंड करेगा, एंगल पर नहीं। क्लियर हो गया ना, we square बराबर U square minus two G. एक तरह से समझो ना, ऊपर जब जाएगा ना तो स्पीड घटेगा, U square minus two G H. Very very important है, याद रखना इसको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काम आएगा तुमको आगे के टॉपिक में। नेक्स्ट देखते हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है, काइनेटिक एनर्जी। थोड़ा एनर्जी ले लेते हैं, क्या होता है समझते हैं, इस पे सवाल रहता है एग्जाम में, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। क्या होता है काइनेटिक एनर्जी? देखो मान लेते हैं कोई पार्टिकल है और वो वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है कहीं पर भी, ये एक्स वाई प्लेन में मान लेते हैं, मास उसका एम है, तो काइनेटिक एनर्जी जो होता है ना, काइनेटिक एनर्जी को प्राय के से डिनोट करेंगे और बराबर होता है हाफ एम और उसका स्पीड जो होगा ना, स्पीड उसका स्क्वायर होता है, यानी हाफ एम वी स्क्वायर होता है। तो अब हम लोग देखेंगे कि काइनेटिक एनर्जी projectile motion में कैसे निकालेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे एक पार्टिकल को मैंने यू, यू स्पीड से थीटा एंगल पर फेंका, तो यहाँ का स्पीड कितना है, यू है, स्पीड यू है, यू एक्स यू वाई नहीं, स्पीड है इसका यू, यू ही होता है यू एक्स स्क्वायर जो यू स्क्वायर। और जब मैक्सिमम हाइट पर बॉडी जाएगा, मैक्सिमम हाइट पर, तो यहाँ पर मैक्सिमम हाइट का मतलब क्या, और, और, और ऊपर जाएगा क्या, बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पर वी वाई यानी वाई कंपोनेंट जीरो होगा, क्यों, वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन बराबर जीरो, जो भी वेलोसिटी होगा ना एक्स डायरेक्शन में होगा। क्लियर है? तो यहाँ पर का वेलोसिटी यू एक्स के तरफ कितना होगा, यू कॉस थीटा, और यहाँ पर यू वाई बराबर कितना होगा, यू साइन थीटा। यहाँ पर वी एक्स बराबर क्या होगा, यू एक्स हो जाएगा, और वी वाई बराबर क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो ये हो जाएगा यू कॉस थीटा, यानी बाद का जो टोटल वेलोसिटी हुआ वो कितना हुआ, यू कॉस थीटा आई हुआ, जीरो जे हुआ। और यहाँ पर का शुरू का velocity u cos theta I u sine theta j हुआ। मतलब हमको इससे है कि काइनेटिक एनर्जी शुरू में कितना है, यहाँ पर kinetic energy, initial kinetic energy, initial kinetic energy यहाँ पर कितना है, हाफ एम यू का स्क्वायर कर देंगे ना, तो इसको हम लोग मान लेते हैं के नॉट मान लेते हैं। तो kinetic energy at maximum height बताओ तो, kinetic energy at maximum height, यही एग्जाम में ज्यादा पूछता है। Kinetic energy at maximum height, उसको हम के से डिनोट कर देते हैं। के बराबर क्या होगा, हाफ एम, यहाँ का स्पीड कितना होगा, ये तो जीरो ही है ना, तो यहाँ का स्पीड खाली ये ना बचा, तो half m u cos theta, half m u cos theta, यानी यहाँ का काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा हाफ एम, यहाँ हो जाएगा यू स्क्वायर और कॉस स्क्वायर थीटा, अगर इस पार्ट को के नॉट मानोगे तो काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा, के नॉट कॉस स्क्वायर थीटा। याद कर लो, यहाँ का काइनेटिक एनर्जी अगर काइनेटिक एनर्जी यहाँ का अगर के नॉट रहेगा तो याद कर लेना, हाफ एम यू स्क्वायर हुआ तो यहाँ का काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा, के नॉट इंटू कॉस स्क्वायर थीटा। याद रहेगा ना, क्योंकि यहाँ पर हाफ एम यू स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर half M U square cos square theta हो जाएगा। तो हाफ एम यू स्क्वायर को के नॉट मानेंगे तो के नॉट इंटू कॉस स्क्वायर थीटा। रुको एक सवाल देता हूं तो क्लियर हो जाएगा, है ना। देखते हैं, वीडियो को पॉज करके इसको बनाने का कोशिश करो। तो क्या है क्वेश्चन देखो, पूछा हुआ है जेईई मेन 2022 में पूछा हुआ है, 60 डिग्री के एंगल पर बॉडी को फेंकते हैं। कितना एंगल पर? 60 डिग्री के एंगल पर फेंकते हैं, यहां पर फेंकते हैं। तो यहां का काइनेटिक एनर्जी ई है, कहते हैं ball is projected with kinetic energy E, यानी यहां का काइनेटिक एनर्जी कितना है, यहां का काइनेटिक एनर्जी है ई, यहां का। तो यहां का काइनेटिक एनर्जी पूछ रहा है एट एन एंगल 60 डिग्री, ठीक है, to the horizontal, the kinetic energy of this ball at the highest point, यहां का काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा। तो यहां का जो काइनेटिक एनर्जी है, यहां का काइनेटिक एनर्जी जितना है उतना गुना कॉस स्क्वायर थीटा होता है, पता है ना। यहां का काइनेटिक एनर्जी कितना है, ई है, तो यहां का काइनेटिक एनर्जी कितना होगा, E into cos square theta. नहीं समझा, यहां का काइनेटिक एनर्जी हुआ ना हाफ एम यू स्क्वायर को ई मान लेते हैं, तो यहां का काइनेटिक एनर्जी कितना हो गया, half M U cos theta, theta के जगह 60 कर देंगे तो हाफ एम यू स्क्वायर और कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये वाला पार्ट तो क्लियर हो गया ना कि ई है, ये वाला पार्ट ई है, तो यहाँ E into cos square theta होगा। बताओ कौन सा आंसर होगा? हम्म, पक्का, वेरी गुड। क्या होगा, यहाँ ई है, कॉस 60 लिखेंगे ना, कॉस 60 डिग्री, उसको स्क्वायर करेंगे। ई कॉस 60 का मान होता है वन बाय टू, उसको स्क्वायर करेंगे तो ई बाय फोर, ये रहा आंसर। तो मजा आया, आ गया। इसमें एक चेंज इन मोमेंटम है, उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। चेंज इन मोमेंटम समझते हो क्या होता है, खुद से कर लोगे, शीट में दिया हुआ है देख देख के। तो अगले क्लास में बात करेंगे हम लोग क्या, वो अगले क्लास के लिए छोड़ देता हूं। आज का क्लास यहीं रहेगा। थैंक यू बच्चों, best of luck, bye bye.